और विट नॉर्णिंग दिखी इसे थीक हैं आट अच्छी स вин हर पदाई कर रहे हैं अच्छी सर्काइल करें हैं एन आज घुद्स नो लुए को मैंने आपको व्यक्राण में चाज़ टाती character करा दीए अच्छा कि एकिने हैं चेप्टर व्यक्राण करो चल रहे हैं बच्चो चैप्टर फाइफ अपना वच्चन आज हम वच्चन पढ़ने जा रहे हैं बच्चो वच्चन और यह वच्चन क्या होते हैं व्याकन में जो है वच्चन किस काम आते हैं क्या होते हैं तो बच्चो वच्चन जो है बहुत काम क्यों होते हैं व्याकन में बच्चन हमें ये बताते हैं कि ये संख्या एक है या एक से अधिक है ठीक है ना बच्चो बच्चन अगर नहीं हो तो मैं पता नहीं चले कि ये एक बच्चा है या बहुत सारे बच्चे हैं मैं कहें दू काक्षा में लड़का है अब स्रब लड़का ही बोला जाएगा तो कि से पता चलेगा और बहुत सारे बच्चे बैटियों तो वच्चन जो है वच्चन से में यह पता चलता है कि उस संख्या कितनी है एक है या एक से अधिक है तो हम आज वच्चन के बारे में पढ़ेंगे तो आप बच्चे से देखो वच्चन सबसे पहले देखो वच्चन की प एक या एक से अधिक संख्या का बोध होता है उससे हम बच्चन कहते हैं क्या कहते बच्चों उससे हम बच्चन कहते हैं यानि यह संग्या यह सोर नाम के जिस रुप से उसकी एक या एक से अधिक संख्या का बोध होता है उससे हम बच्चन कहते हैं आप देखो कैसे जैसे लड़का लड़का एक और लड़के बहुत तो जैसे लड़का लड़के मैं यह दो चार एक्जाम पर दिया है आप सुनो लड़का लड़के गमला गमले लड़की लड़कियां बच्चों इसमें लड़कियों में क्या होता है जैसे लड़की इसे वाली मातरह यहां से यहां बदल जाएगी और यहां पर चन्दरबिंदू लगेगा तू लड़की लड़क लड़कियां गलती गलतियां तितली तितलियां चीकल बच्चो केला केले केला एक और केले बहाद सारी लहर other लहरें बहा सारी, छात्रा एक और छात्राएं बहा सारी, दुबारा देखिए, संध्या या सवनाम की जिस उसकी एक या एक से अधिक संख्या होने का बोध होता है, उसे हम वचन कहते हैं, जैसे लड़का एक वचन, लड़के बहु वचन, जैसे गमला एक वचन, गमले बहु वचन, जैसे लड़की एक वचन, लड़कियां बहा सारी बहु वचन, केला एक वचन में आएगा, तो केले क्या आएगा बच्चों बहु वचन में, लहर एक वचन, तो लहरें क्या बहुवचन में चीड छात्रा एक वचन तो छात्रा एं वह वचन मेंगी इस प्रकार जो मैंने आपको ये बताया है संग्य तो मैंने क्या समझेया आपको वचन वचन की निमलकी दो बेद होते हैं वच्चन के निमलखित किते बेद होते हैं एक वच्चन और बहुवच्चन तो बच्चन किसे कहेंगे सिंपल सा है कि जिस शब्द से संग्या या सवर्णाम की जिस सब्द से एक संख्या होने का बोदों उसे एक वच्चन कहते हैं देखो जो शब्द संग्या या सवर्णाम शब्दों की एक संख्या का बोद कराते हैं उन्हें हम एक वच्चन कहते हैं जो शब्द संग्या या सवर्णाम शब्दों की एक संख्या का बोद कराते हैं उन्हें एक वच् कुत्ता हैं कुट्ता है कि गोड़ा है कि रामी एक तिसमीयों कि एक बिखंब्र थिक है यानि जिस संध्याय संथ्चय का बोध कराते हैं उन्हीं हम एक वच्ब्रक्त कहते हैं तरफ कि बहू बहू यानि बहु यानि बहू है ट्रwe बहुवचन जिन शब्दों से संग्या या सवनाम शब्दों की दो या दो से अधिक संख्या का बोध होता है या पता चलता है उन्हें हम बहुवचन कहते हैं जिन शब्दों से संग्या या सवनाम शब्दों की एक या या दो सदि संख्या का बोध होता है उसे हम बहुवचन कहते हैं अब हमने देखो बचुँ या एक वचन लिखाता था तब पुस्तक और बहुवचन में क्या हो गया? पुस्तके, पुस्तक एकवचन, पुस्तके बहुवचन, खुत्ता एकवचन, खुत्ते बहुवचन, घोड़े बहुवचन, रानी एकवचन, रानिया बहुवचन, तितली एकवचन, तितलिया बहुवचन तो इस प्रकार जो मैंने आपको संग्या किसे केते हैं, संग्या की केते बेदोते हैं बताया बती इसमें देखो, इसमें जो है एक वच्चन या भवच्चन के रूप में प्रियोग कुछ ऐसे शब्द जो होते हैं, जो होते तो एक वच्चन है लेकिन उनका प्रियोग बहु वच्चन शब्दों में किया जाता है दोबारा देखो कुछ शब्द एक वच्चन का बहु वच्चन को रूप में प्रियोग कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनने एक वच्चन तो होता है लेकिन उन्हें हम भवच्चन को रूप में बोलते हैं अब कैसे जैसे कि आदर प्रकट करने के लिए किसी को आदर प्रकट करते हैं तो एक वच्चन का जो होता है एक वच्चन शब्दों का प्रियोग भववच्चन में किया जाता है देखो क कैसी किया जाता है दोबारा देखो कि एक वच्छन का बहु अच्छन के रूप में प्रयोग तो यह कब किया जाता है जैसे किसी को आदर जाता है तो आदर प्रकट करने के लिए एक वच्छन शब्दों का प्रियोग जो है वो भाववचन के रूपमिंग किया जाता है ठीक है अब जैसे अपन कहते हैं अपन यह थोड़ी कहते हैं दादा जी आया है नो क्या बोलेंगे दादा जी आये हैं है तो दादा जी एक एक बच्चन वाना वाकिया दादा जी आया है यह कहेंग दादा जी आए हैं, अब कहें नाना जी चला गया, नो, नाना जी चले गए, ठीक है बच्चों, तो हमको आदर प्रकट करते हैं, जैसे नेता जी आराम कर रहा है, नो, हम क्या कहेंगे, नेता जी आराम कर रहा है, हम प्रधारमत्री के लिए क्या बोलेंगे, प्रधारमत्री लाल क्ले से भाशन देगा बच्चों ऐसे बुलेंगे प्रधान मत्री लाल क्ले से भाशन देगा नहीं हम बुलेंगे प्रधान मत्री लाल क्ले से भाशन देंगे तो उनको क्या दिया गया है हमने सम्मान दिया गया है आदर दिया गया है तो कई ऐसे जो होता है चब कई जो ह एक वचन का भवचन के रूप में प्रयोग किया जाता है आदर प्रकट के निकले यानि किसी को आदर प्रकट के निकले हम एक वचन का प्रयोग भवचन के रूप में करते हैं जैसे कि मैंने आपको उधाराम बता ऐसे ही जो है नेता जी आराम करें कुछ भी बोल दो पापा भ HEY कि दभ्त-र चला गया अच्छ लग्राब को ऊबते वहthest न किता वोль तो किसी के लिए भी बोलते हैं तो आदर करते हैं तो जैसे मैं कहूं कि कोई आते हैं जैसा हमारे गहर आए जैसे आप आई जैसे अपनी सर आए जैसे अपनी में हमां आहिक आपकी सर आए है महिए एक वचन मेंको यह प्र्वचन के रूप वे प्रयोग किया जाता है तो वच्चन ये भी होता है उसी प्रकार कुछ वच्चन जो होते हैं हम वच्चन की कैसे पहचान करते हैं तो वच्चन की दो प्रकार से पहचान होती है बच्चों वच्चन की हम कैसे पहचान कर सकते हैं वच्चन की पहचान दो प्रकार से होती है एक तो थी संग्या और स्वर्णाम शब्दों से और दूसरी होती है किरिया शब्दों से ध्यान से सुनो आपको कोई दे दे एक सेंटेंस दे तो आप बच्चन की कैसे करोगे तो बच्चन की पैच्चान हम दो प्रकार से कर सकते हैं एक तो होती है संग्या और सन्नाम शब्दों से और दूसरे होती है किरिया शब्दों से ठीक है बच्चों है ना तो अब आप देखो कि एक यह आता है कि सदा एक वच्चन में रहने वाले शब्द कुछ ऐसे शब्द है जो सदा एक वच्चन में बोले जाते हैं और कुछ ऐस इसे शब्द होते हैं जो सदा बहु वच्चन में प्रयोग होता है तो एक वच्चन वाले शब्द वच्चन की पैच्चान यह मैं बताती हूं कि वच्चन की जो बच्चों पैच्चान संग्यार शब्दों से जैसे तोता डाल पर बैठा है तोता डाल पर बैठा है बताए व तो क्वाग्षा में 20 चात्र तो ये कैसा हो गया बहुवचन हो गया तो इससे अमने संघ्या और स्वौनाम शब्दुसे पता कर लिया एक वच्छ या गया बहुवचन जैसे मैं कहूं कि टोटा डाल पर बेड़ा है मोर जो है नीचे बैठा है जो डाल पर बैठा है है तो क्या करोगे एक वचन और जैसे मैं कहञे गुव कि कख्श संघ्या के अचया यह कौंसा हो गया नियुकर लोग आरे हैं यह न में तो बहु वच्चन हो गया, तो संजया, और सर्णाम शब्दों से हमने क्या किया, पैचान करी, उसी प्रकार है, जैसे मैं पुश्टक पढ़ रही हूं, ना, मैं तो एक सर्णाम, ना, क्या हो ई, और उसके बाद पुश्टक पढ़ रही हूं, तो मैं एक वच्चन कहला ही, ना, जैसे हम, हम विध्याले में जाएंगे, हम विध्याले में जाएंगे, बच्चों कौन से वाक्य हुआ, हम सरनाम वा और विध्याले में जाएंगे भवच्चन वा, तो हम विध्याले में जाएंगे, इस संग्या और सरनाम शब्दों से मैं पता चल गया, कि ये भवच्चन है या एक वच्चन एक तक किरिया शब्दों से मैंने दो बता हैं एक किरिया शब्दों से एक तो है संग्या शौनाम शब्दों से वच्चन की पहचान एक तक किरिया शब्दों से वच्चन की बेराम कई बार किरिया शब्दों से वच्चन की पहचान होती है किरिया जैसे हम का उड़ रहे हैं से हमें पता चल रहा है कि पक्षी एक नहीं है पक्षी बहुत सारे क्योंकि मैंने किया का पक्षी आस्मान में उड़ रहे हैं उड़ने की लेकिन उड़ रहा है नहीं उड़ रहे हैं तो इसे हमें पता चल गया कि यह बहुवच्चन है यनि किरिया से भी हमें किरिया पढ़ने की और चात्र तो किरिया से पता चला कि पढ़ते हैं इसमत्रे एक नहीं चात्र बहुत सारे तो चात्र पढ़ते हैं तो किरिया शब्द से हमें पहचान हुई कि यह बहु बच्चन है ठीक है बच्चों और कुछ ऐसे होते हैं सदा एक बच्चन में रहने वाले शब्द जैसे मैंने आपन के पानी को पानी कहते हैं है चाइक कोई भी हो आप पानी पीऊगे ना मैं पानी पी रही हूं है अनोग आको आप सब पानी पीऊगे तो पानी तो कहीं हो आ São Her string कि उसी प्रकार समाच्चार्व है भीड़ वर्षा आदि यह एक वच्चन में यह शब्द जैए वो हमेश्य款 counselor में रहते हैं वह और शब्द सदा भाववचन में रहने वाले स Серण भावव स्मय परिवारादी यह हमीशा हिंका बावववचन प्रियोग किया जाता है इसलिए ये शब्द जो होते हैं वो भव वच्चन वाले होते हैं ये एक वच्चन वाले होते हैं तो आपको समय में आया कि सबसे पहले आप आप एक बार को बारा दीखिए सबसे पहले हमने आपको को चेप्टर जो है वच्चन एक्समेल वच्चन की परिवाशा कि संग्या या सुनाम के जिस रूप से एक या एक संख्या होने का पता चलता है उससे आप बच्चन केते हैं और जैसे कि कुछ भी उधारन देए तो कितने सारे अग्जाम पला बच्चों बहुत सारी मैंने यह दो-दो-डो-तीन-तीन लिखे दिन लिकिन आप तो बहुत सारे बता सकते हो लड़का लड़के पुस्तक पुस्तके पैन पैने हैंना कमरा कमरे घदा घदे हैंना ठीक है लोमृणी ल आपको बताया कि वचन के दो बेद होते हैं वचन किते वेद होते हैं दो एक बाइद और दूसरा बहु अचन एक वचन किसे कहेंगे बचे जो शब्द या संग्याया सरणव की जो शब्द संग्यायार स्रणव की एक संख्या और बूहत करता है। उसे हम एक वच्ण कहते है। जिसे लड़ा है, कुट्था है... quickest मैं रहे हैं.. जिन तो एक वच्ण भूक है। रानिया तित्लिया आदी ठीक है बच्चों फिर मैंने आपको बताया कि एक वच्चन का भवच्चन के प्रयोग कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनका एक वच्चन से भवच्चन में प्रयोग किया जाता है यह कहलाते हैं आदर जिनको आदर करने के लिए प्रयोग किया जाता ह तो यह बहु अच्छन हो जाता है देखो आदर शब्ट प्रकंडिकली एवच्छन शब्टों का प्रियों काई में किया जाता है जो इन्हें कहते हैं देखो मैंने कौन-कौन से लिख्या है जैसे नेकता जी आराम कर रहे हैं पापा दब्तर चले गए प्रदारमति लाल कले से बाशन देंगे राश्पति लाल कले से बाशन देंगे कुछ भी हम सेंटेंस जो है जो हम आदर सुझे जो बड़े हैं जो सम्मानिय हैं हमारे पिता ह हम से जो बहुत बड़े हैं जिनका हम सम्मान करते हैं वो पूझ नहीं है हमारे उनको जो आदर से बोलेंगे ऐसे नहीं पापा आ रहा है चाचा आ रहा है है ना ऐसे नहीं उनको सम्मान से जिसे पापा आ रहे हैं दादा जी आये हैं है ना दादा जी चले गए ऐसे तो इस प्रकार अब एक आता है कि कई बार जो होता है वच्ण की पैचान तो वच्ण की पैचान है रूपइं कर सकते हैं एक तो तक संग्यहण से सबतें से और दूसरा होता है खिरियार शग्दों से जो मैंने भी आपको बताया इसके बाद आता है कि कुछ शर्द एक वच्छन में ही रहते हैं हमेशा और कुछ शर्द बहुच्छन में रहते हैं तो मैंने आपको यह पूरा एक्स्प्लेंड किया आपको समय में आगे होगा एक बार अच्छी से आपको कॉपी में लिखोगे वच्छन पूरा और इसके बाद मैं जो है काफी सारे वच्छन या जो भी है कोशन सर उसको मैं आपको नेक्स लेक्चर में दूंगी ठीक है तो यह वाले आप सुन्दर सुन्दर एक्टिम कॉपी में लिखेंगे अच्छे से जो समय में आया बाद मेरे से पूछेंगे ठीक हमसं मेरे आप पास बचर प्लाक बच्छन की बच्चन की असी संदर में रिख सकते हो वच्चन का बावच्चन की रुप में वल्फ ये वाल सिकना, फिर ही आप रिखना वजचन की पहच्चा, अलग-लग हमने यह दोनों का एक साहर लिख देतें चैनें, जैर से कह यहाली का यह लिखे तीम में आप अलग-लग भी लिख सकते हम contain कह एक लाइन में स आख है दूसी लायन में थीक है उसी प्रकार यह दोनों लिख लेना ठीक है तो सुन्दर सुन्दर आट और जो लिखते हैं उनको underline करा करो जो मुख्य बात लिखते हैं न वच्छों जैसे मैं वच्छन लिखा अपना ज है यह ए न काम प्रतेक देन करा करो और गंदा-गंदा काम करके आजााओगे इसलिए प्रत्ते एक दिन All Subject का बार्प करो और हमारे वार्टसम नमबर पर बेजो मेरा हिंदी का मेरे वाले पर ठीक है तो के Thank You, खुश रहो